हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल में। AKTU की तरफ से दो महत्वपूर्ण सर्कुलर आए हुए हैं। पहला सर्कुलर आपके कोर्स कंप्लीशन को लेकर के और दूसरा सर्कुलर जो है वो Scholarship को लेकर के है। तो पहला सर्कुलर देखते हैं। देखिए, इसमें लिखा हुआ है, विषय विश्वविद्यालय से संबद्ध संस्थानों के छात्र छात्राओं के पाठ्यक्रम पूर्ण करने हेतु एक अंतिम अवसर प्रदान किए जाने के संबंध में। तो इसमें मैं बता दूं, जो कोर्स का टाइम होता है, जैसे मैं बीटेक की बात करूं तो चार साल का अगर कोर्स का टाइम होता है तो तीन साल एक्स्ट्रा दिया जाता है सात साल में, मतलब मिनिमम आप सेवन ईयर, मिनिमम आप फोर ईयर्स में और मैक्सिमम आप सेवन ईयर में अपने कोर्स को कंप्लीट कर सकते हैं। लेकिन AKTU ने कुछ वर्षों के लिए जो छात्रों को एक एक्स्ट्रा टाइम दिया हुआ, एक वर्ष एक्स्ट्रा दिया हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पाठ्यक्रम जो है वो B Tech, B pharma, B H M C T और बी एफ ए है। तो अगर आप 2014 में आपने एडमिशन लिया है तो 22 तारीख को जो एक मीटिंग हुई थी इनकी, 22/11/2021 को एक मीटिंग हुई, उसमें यह निर्णय किया गया तो कि इन छात्रों को एक वर्ष का और टाइम दिया जा रहा है। उसी तरह B Arch, M C A, D D और एम सी ए में अगर आपने 2013 में एडमिशन लिया तो आपको एक वर्ष का और टाइम दिया जा रहा है। मतलब एट ईयर से सात साल तो मैक्सिमम टाइम है, उसके अलावा आपको एक साल का एक और टाइम दिया जा रहा है कि आप अपनी डिग्री को कंप्लीट कर लीजिए। M, M B A, M B A, B T M अगर आपने 2017 में एडमिशन लिया है तो उस हिसाब से आपको 2000 जो है वो सत्रह, सत्रह, अठारह, अठारह, उन्नीस में कंप्लीट कर लेना चाहिए। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप इक्कीस बाईस में कंप्लीट कर सकते हैं, लेकिन आपको एक वर्ष का और टाइम दिया जा रहा है। उसी तरह एम सी अगर आपने 2016 में कंप्लीट किया तो अनुमति हेतु सत्र आपका 2021-22 है। और M Tech, M Arch, master in urban and regional planning M pharma में 2017 में दिया गया तो 2021-22 आपका अनुमति हेतु सत्र है। तो इसमें लिखा हुआ तालिका में अंकित विवरण के अनुसार वर्षों में प्रवेशित छात्रों का 22/11/2021 को संपन्न विश्वविद्यालयों की तिहत्तरवीं परीक्षा समिति की बैठक में निर्णय के क्रम में पाठ्यक्रम पूर्ण करने हेतु अतिरिक्त एक वर्ष का अधिकतम समय प्रदान कर दिया गया। कृपया उक्त के अध्यक्ष हेतु आवश्यक कार्रवाई करने का कष्ट करें। तो ये ये जो कोर्सेस है, अगर इस ईयर में किसी student ने प्रवेश लिया और अपनी डिग्री को वो कंप्लीट नहीं कर पाए हैं तो एक वर्ष का समय AKTU की तरफ से एक्स्ट्रा दिया जा रहा है। इस वर्ष अपनी डिग्री को कंप्लीट कर लीजिए, अदरवाइज आपको डिग्री प्रदान नहीं की जाएगी। ऐसा कई जगह होता है कि जो student की कहीं में बैक लग जाती है, वो अपनी बैक को क्लियर नहीं कर पाते हैं, बैक लग जाती है, बीच में जॉब ज्वाइन कर लेते हैं, उनकी बैक तो पूरी, जब तक पूरे आपके सब्जेक्ट्स क्लियर नहीं होते तब तक डिग्री प्रदान नहीं की जाती है। तो इस ईयर में अगर किसी student ने एडमिशन लिया और उनकी बैक हो किसी वजह से, तो अभी तक अगर उनको डिग्री नहीं दी गई तो उनको एक वर्ष का और समय दिया जा रहा है कि अपनी बैक है जो कैरी पेपर है उन सबको क्लियर करके अपनी डिग्री को अपने पास लें। अब दूसरी सूचना छात्रवृत्ति संबंधित है। ये जो सर्कुलर है ये Scholarship को लेकर के, ये AKTU ने जो AKTU से एफिलिएटेड जितने भी इंस्टीट्यूट है उनको भेजा हुआ है। इसमें लिखा हुआ है शैक्षिक सत्र 21-22 में दसमोत्तर छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्ति हेतु विश्वविद्यालय से संबद्ध सरकारी स्वायत्त पोषित संस्थाओं की मान्यता, वास्तविक छात्र संख्या आदि की प्राथमिकता ऑनलाइन सत्यापन किए जाने के संबंध में तो इस डेट को इंक्रीज किया गया। ये जो है वो इंस्टीट्यूट को करना है, लेकिन अगर आपने Scholarship का फॉर्म भरा है और किसी वजह से अगर आपके फॉर्म में कोई गलती है तो जो ऑनलाइन सत्यापन की डेट इंस्टीट्यूट की तरफ से वो इंक्रीज कर दी गई। तो अगर आपके फॉर्म में कोई गलती है या कुछ हुआ तो आप अपने कॉलेज से संपर्क कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए कोड लिखा हुआ है, जो संस्था कोड एक से तीन सौ तक है वो सत्ताईस ग्यारह तक सत्यापन करें, जो तीन सौ एक से छः सौ तक है वो उनतीस ग्यारह तक, और जो छः सौ एक से ऊपर के कोड वाले हैं वो तीस ग्यारह तीस नवंबर तक ऑनलाइन सत्यापन कर सकते हैं। इसमें student का name, roll number, enrolment number, जो कुछ भी Scholarship related चीज़ें हैं वो कॉलेज की तरफ से जो है वो सत्यापित की जाती है। तो अभी आपके पास टाइम है, अगर आपके Scholarship form में कोई गलती हो गई, आपने कॉलेज में सबमिट किया हो, कई मेरे पास कमेंट सेक्शन आए थे, कई student ने ईयर गलत लिख दिया है, किसी ने क्लास गलत लिख दिया है, आपका फॉर्म अभी कॉलेज में है, कॉलेज की तरफ से भी वो सत्यापित किया जाता है। अभी भी आपके पास टाइम है, आप अपने इंस्टीट्यूट से कंसल्ट कर लीजिए और जो कुछ भी गलतियां उसको सही कर लीजिए, क्योंकि इंस्टीट्यूट की तरफ से वेरीफाइड और सत्यापित हो गया तो वो फाइनल जो है वो माना जाएगा कि फाइनल आपका फॉर्म जो है सत्यापित हो चुका है। तो ये एक latestupdate थी कि आप जो कोर्स कंप्लीशन का जो ईयर है वो एक साल बढ़ा दिया गया कुछ ईयर वालों के लिए, और Scholarship सत्यापित का जो टाइम है उसको भी बढ़ा दिया गया। तो this is the two most important circular for the all the AKTU student. For more update keep watching, subscribe the channel. Thank you very much.